Assalam-o-Alaikum friends, welcome to my channel. ये देखें फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं इस खूबसूरत Frock की cutting और stitching बताऊंगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसकी cutting. ये देखें, सबसे पहले हम फैब्रिक लेंगे, इसको डबल फोल्ड करेंगे। मैंने Frock की बॉडी का कपड़ा पहले से अलग कर लिया था। ये देखें, ये भी डबल फोल्ड है। अब मैं इसकी लंबाई और चौड़ाई मेजरमेंट करके बताऊंगी आपको। तो इसकी चौड़ाई है साढ़े सत्रह इंच। ग्यारह से बारह साल की बेबी का ये Frock है, तो उसका मेजरमेंट हम इतना ही रखेंगे। बारह इंच लंबाई है इसकी। अब हम इसके तीर का तीरे का मेजरमेंट करेंगे, कंधे का और फिटिंग का करेंगे। तो सबसे पहले हमने तीरे का मेजरमेंट करना है। तो छः इंच पर मैं निशान लगाऊंगी और छः इंच ही मैंने कंधे का निशान लगाना है। इस तरह निशान को हम आपस में मिला देंगे। चकोर की शक्ल देकर हमने कोने से हल्का सा गोलाई की शेप दे देनी है। ये हल्का सा तिरछा निशान तीरे का होता है। अब हमने चेस्ट का मेजरमेंट करना है। तो साढ़े आठ इंच पर मैं निशान लगाऊंगी। ये थोड़ी हेल्दी बेबी है। अगर आपकी बेबी कमज़ोर है तो आप एक इंच या आधा इंच कम रख सकती हैं। फिटिंग का निशान मैंने आठ इंच पे लगाया है। तो आपस में इसका इन निशानों को मिला देंगे। अब हमने नेक का निशान लगाना है। तो तीन इंच ऊपर दो पॉइंट ऊपर निशान लगा देंगे। तीन इंच मैंने गहराई रखी है नेक की। आपकी आसानी के लिए चौकोर की शक्ल बनाकर तो कोने से हल्का सा गोलाई की शक्ल दे देनी हमने। सभी निशान हमारे लग चुके हैं। अब हमने cutting करनी है। तो फ्रेंड्स, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, ताकि मेरी नई हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। लाइक और शेयर करना तो मत भूलिएगा। अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये देखें फ्रेंड्स, अब हमने नेक की cutting करनी है फ्रंट वाले हिस्से की। बैक वाला हिस्सा हमने गहराई में कम रखना है नेक का। ये देखें, हमारे Frock की बॉडी की cutting हो चुकी है।
ये देखें, इनको ऊपर नीचे रख कर तो हमने बैक वाले नेक की cutting करनी है। तो डेढ़ इंच हमने फ्रंट वाले से कम लेना है और इस तरीके से हमने cutting कर लेनी है। बहुत इजी और बहुत आसानी से ये Frock तैयार हो जाता है। बॉडी की हमारी cutting हो चुकी है। अब हमने तीन लेयर तैयार करनी है नीचे वाले घेरे की। थ्री लेयर, तो थ्री लेयर की हम cutting करेंगे तो सेवन इंच पर हम निशान लगाएंगे, सात इंच पर। तीनों लेयर की चौड़ाई इसी हिसाब से होगी, सात इंच पर। ये देखें, सात सात इंच पर मैंने तीनों निशानों का तीन निशान लगा देने हैं और उसके बाद हमने इसी तरह cutting कर लेनी है। सीधा इसी तरह cutting कर लेनी है। ये देखें, हमारी तीन लेयर तैयार हो चुकी हैं। ये देखें, पहली लेयर हमारी है साढ़े चौदह इंच उसकी चौड़ाई है और दूसरी लेयर हमारी बीस इंच है और तीसरी लेयर की लंबाई जो है वो छब्बीस इंच है। थ्री लेयर हमारी इस तरीके से तैयार हो चुकी हैं। ये देखें, मैं आपको आपस में लगाकर मैच करके दिखा रही हूँ। ऊपर हमारी बॉडी है, फ्रंट लेयर, सेकंड लेयर और ये थर्ड लेयर। फ्रंट और बैक वाले हिस्से की हमने इसी तरह cutting कर लेनी है। ये Frock के हमारे बाजू हैं जिसकी मैंने cutting कर ली है। अगर आपने हाफ स्लीव बनाने हैं या स्लीव के बगैर Frock तैयार करना है तो आप बेशक ये नहीं लगाएं, लेकिन मैंने फुल स्लीव तैयार करने हैं Frock के विंटर के हिसाब से। ये देखें, अब हम stitching इसकी स्टार्ट करेंगे। ये नेक के हिसाब से आपने मेजरमेंट करना है। इस तरह cutting कर लेनी है गोलाई में दूसरे कपड़े पर और ऊपर नीचे रखकर हमने सिलाई लगा देनी है। फ्रंट और बैक वाले नेक को हमने इसी तरह आपस में ज्वाइंट कर लेना है। सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हमने छोटे छोटे कट लगाने हैं। याद रहे कि कट सिलाई को टच ना हो। इस तरह कट लगाने के बाद हमने इसको फोल्ड कर लेना है और बिल्कुल किनारी पर हम सिलाई लगाएंगे और बाद में दूसरी जो सिलाई है वो हम सिलाई लगा देंगे या आप तरपाई भी कर सकती हैं इस तरीके से।
बैक वाले नेक पर भी हमने सेम यही तरीका यूज़ करना है। ये देखें, इस तरह पट्टी लगाकर तो आपस में जॉइंट कर देना है और हल्के से कट लगाकर फोल्ड कर देना है। ये देखें हमारा नेक तैयार हो चुका है। इस तरीके से मैंने डबल सिलाई लगाई है। अब हमने नेक नेक के साथ हमने अब बाजू अटैच करने हैं। ये देखें, सबसे पहले हम बाजू को फ्रंट से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। अब हमने कंधे के सेंटर पर टक का निशान लगाना है। वो क्यों लगाया मैं आपको अभी बताती हूँ, सिर्फ आपकी आसानी के लिए। ये टक हम सिलाई के साथ मैच करेंगे इस तरीके से और हमने बाजू को अटैच कर देना है कंधे के साथ। ये देखें फ्रेंड्स, हमारे बाजू अटैच हो चुके हैं। अब हमने नीचे वाला घेर तैयार करना है। तो जो हमारा सबसे छोटा पीस था, ये सेकंड लेयर, ये थर्ड, थर्ड लेयर, तीनों लेयर पर हमने मोटी सिलाई लगानी है क्योंकि हमने चुनट वाला हिस्सा ये तैयार करना है। बड़ी सिलाई हमने लगानी है ताकि हमने धागा खींच के चुनट हमारी आसानी से तैयार हो सकें। फ्रंट वाली तीन लेयर, बैक वाली तीन लेयर, सिक्स लेयर टोटल हमारी। तो सभी पर हमने इसी तरह बड़ी सिलाई लगानी है और इस तरह ये देखें धागे को पकड़कर हमने एक धागे को पकड़कर खींचना है। तो इस तरह हमारी चुनट बनती जाएंगी खुद ब खुद। ये देखिए हमारी चुनट तैयार हो चुकी हैं। हमने बॉडी के हिसाब से इसकी चुनट तैयार करनी है। ये सेकंड लेयर, उस पर भी हम सेम यही तरीका यूज़ करेंगे। ये देखें फ्रेंड्स, हमारी चुनट तैयार हो चुकी हैं तीनों लेयर की और हमने अब इनको आपस में ज्वाइंट करना है इस तरीके से। तीनों लेयर को फ्रंट वाले को और बैक वाले दोन, दोनों हिस्सों पर तीन तीन लेयर ज्वाइंट कर देंगे हम आपस में।
Frock की खूबसूरती के लिए मैंने ऊपर लेस अटैच करनी है सिर्फ फ्रंट वाले हिस्से पर। ये आपकी मर्ज़ी है कि आप बैक वाले पर भी लगा सकती हैं। ये देखें, जो कलर हमारा ज़्यादा इन हो रहा है, pink colour, dark pink colour, उस कलर की मैंने लेस ली है बहुत बारीक सी। जो जॉइंट हमने लगाने हैं आपस में, तो उन जॉइंट के ऊपर हमने ये लेस रखकर अटैच कर देनी है। एंड पर दामन पर हमने थोड़ी सी इन इन लेसेस से थोड़ी सी चौड़ी लेस ली है ताकि वो ज़्यादा इन हो सकें। ये देखें, ये वाली लेस जो एंड पर हमारी लगेगी नीचे वाले घेर पर, यहाँ पर इसको डबल फोल्ड करके हमने ये वाली लेस ऊपर रखकर अटैच करनी है, जिससे Frock की खूबसूरती में और ज़्यादा इजाफा हो जाएगा। ये देखें फ्रेंड्स, सभी हिस्से हमारे ज्वाइंट हो चुके हैं, सारी लेयर कंप्लीट हो चुकी हैं और आपस में ज्वाइंट कर दी मैंने और साथ बॉडी के साथ मैंने अटैच कर दी हैं। ये देखें, आप गौर से देख सकते हैं। अब हमने इस पर लेस अटैच करनी है। लेस अटैच करने के बाद फिटिंग की सिलाई हम लगा देंगे। ये देखें, ये वाली लेसेस फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद फिर मैं आपको इस Frock की फाइनल लुक दिखाऊंगी। आपको अच्छे से समझ आ सके मैं दोबारा लेस रखकर आपको दिखा रही हूँ। Frock की ज़्यादा खूबसूरती के लिए मैंने तीन फूल लिए हैं, सेम इसी कलर के, लेस वाले कलर के। वो ऊपर आप बॉडी पर अटैच करें, चाहे नेक पर अटैच करें, जहां आपको अच्छे लगें। आप ये वाले देखें, ये अटैच कर सकती हैं। बाज़ार से बहुत इजीली ये मिल जाते हैं और हर कलर में मिल जाते हैं। अब मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ Frock की। ये देखें फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत Frock तैयार हो चुका है हमारा। फ्लावर भी हमारे अटैच हो चुके हैं, मैंने इस तरीके से लगाए हैं। लेसेस भी हमारी अटैच हो चुकी हैं। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही हसीन हमारा Frock तैयार हो चुका है। I hope friends आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। फुल बाजू विंटर के हिसाब से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने बेबी के ज़रूर बनाइएगा ये। तो दोबारा मेरी रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स आपसे कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो SUBSCRIBE कर लें, और जिन लोगों ने कर दिया SUBSCRIBE उनका बहुत बेहद शुक्रिया। ये सिर्फ हमारी हौसला अफजाई होती है SUBSCRIBE करने से, लाइक और Share करने से, ताकि हम आपके लिए और ज़्यादा New design ला सकें।
और सबसे पहला उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये देखें फ्रेंड्स, फुल लुक देखें, पूरी लुक देखें Frock की, कितना हसीन लग रहा है। ये देखें, बैक वाले हिस्से पर मैंने लेसेस नहीं अटैच की, लेकिन दामन पर मैंने फ्रंट और बैक पर लेसेस अटैच की हुई हैं। ओके फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और अपनी दुआ में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।